रोहित मैदान में खड़ा है और वो आपके दाहिने ओर त्वरण करने वाला है। उसका आरंभिक त्वरण शून्य है और अभी तक शून्य ही है। उसमें समय के साथ परिवर्तन नहीं हो रहा है। अतः हम कह सकते हैं कि रोहित में त्वरण नहीं हो रहा है, परंतु अब रोहित धीरे धीरे दाहिनी ओर बढ़ने वाला है। देखिए उसकी गति में किस प्रकार परिवर्तन आ रहा है। वो धीरे से दाहिनी ओर जाता है, फिर तेज जाता है और तेज और तेज और तेजी से दाहिनी ओर जाता है। चलिए अब हम हमारे बाएँ ओर जो त्वरण हुआ है उसे देखते हैं। रोहित बड़ी ही तेजी से हमारी बाईं ओर जा रहा है, अतः बाईं ओर त्वरण है। इस मामले में हम कह सकते हैं कि रोहित अपनी गति की दिशा में ही त्वरण कर रहा है, जिसके परिणाम स्वरूप उसकी गति बढ़ रही थी। वो अधिकाधिक तेजी से जा रहा था। उसकी गति धीरे धीरे बढ़ रही है और इस प्रकार उसने आरंभ किया था। उसने विश्राम से शून्य वेग पर आरंभ किया। उसने त्वरण के लिए एक दिशा चुनी और उसी दिशा में अपनी गति को बढ़ाना शुरू किया और उसी दिशा में निरंतर त्वरण करता रहा, जिससे वो तेजी से और अधिक तेजी से जाने लगा। त्वरण की एसआई इकाई मीटर प्रति सेकंड प्रति सेकंड या मीटर प्रति सेकंड का वर्ग है। रोहित का वेग उसकी गति की चाल है जिससे वो एक निश्चित दिशा की ओर जा रहा है और उसका त्वरण समय के साथ उसकी गति में जो परिवर्तन आता है उसे बताता है। और एक बात, त्वरण में मूल्य और दिशा दोनों मौजूद होते हैं। क्या होगा यदि रोहित अपने वेग की दिशा में त्वरण न करते हुए बाजू में त्वरण करे तो? रोहित आपकी दाहिनी ओर चलना शुरू करता है और फिर अपनी दिशा बदलकर आपसे दूर जाता है। यदि वो यही करता रहे तो वास्तव में वो गोलाकार घूम रहा है। ये एक महत्वपूर्ण कारण है जिसके चलते हम त्वरण को नहीं देख पाते हैं, क्योंकि उसे नापने के लिए कम से कम तीन बार उसका निरीक्षण या उसकी झलक देखना जरूरी होता है। इसके विपरीत एक बार के निरीक्षण या झलक से हम स्थिति या स्थान को नाप सकते हैं और दो बार निरीक्षण या झलक से हम वेग को नाप सकते हैं। रोहित बाग में घूम रहा है। एक ही झलक में हमें उसकी स्थिति ज्ञात हो सकती है। दो बार देखने पर या दो झलकों के बाद हमें उसका वेग ज्ञात हो सकता है। अर्थात समय के एक क्षण में उसकी स्थिति और दूसरे क्षण में उसकी हलचल, इन दो स्थितियों की तुलना करने पर हम उसके वेग को जान सकते हैं। उसके त्वरण को ज्ञात करने के लिए तीसरे निरीक्षण या झलक की आवश्यकता होगी। यदि हम तीनों झलकियों की बात करें तो पहली जोड़ी हमें उसके पहले वेग के बारे में बताती है। उन दो स्थितियों की तुलना करने पर हम जान सकते हैं कि वो कितनी तेजी से जा रहा था और किस दिशा में जा रहा था। दूसरी जोड़ी बाद का वेग हमें बताती है और यदि हम इन दोनों की तुलना करें तो हम जान पाएँगे कि उसका वेग समय के साथ बदलता है। हम उसके त्वरण को देख सकते हैं। सारांश।
हमने आज एक नई भौतिक राशि की बात की, जिसे त्वरण कहते हैं। हमने यह भी देखा कि किस प्रकार बाह्य बल उसके लिए जिम्मेदार होता है। त्वरण उस दर को नापता है जिस दर समय के साथ वस्तु के वेग में परिवर्तन आता है।